तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया की top three upcoming 160 CC bike के बारे में। अगर आप लोग कोई भी गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हो 160 सीसी में तो भाई आप लोग ये वीडियो एक बार ज़रूर देखना पूरी, क्योंकि आने वाले टाइम में आपको 160 सीसी में काफ़ी अच्छी अच्छी बाइकें मिलने वाली हैं। तो बिना टाइम को वेस्ट किए हम बात करते हैं आने वाली अपनी पहली 160 सीसी बाइक के बारे में। तो भाई जैसा कि आपको पता है कि जो भाई ब्रांड है tvs, इनके पास जो अपाची है वो 160 में है, सेल फिगर काफ़ी बढ़िया है, लेकिन भाई जो रेडर है उसकी सेल फिगर और भी ज़्यादा बढ़िया है। तो भाई जो रेडर है ना, ये गाड़ी आपको 160 सीसी में मिलने वाली है। जी हाँ, रेडर आपको 160 सीसी के साथ मिलेगी, जिसमें कि आपको और भी ज़्यादा पावरफुल इंजन और भी मस्कुलर बॉडी और भी ज़्यादा फीचर के साथ कंपनी ये गाड़ी आपको प्रोवाइड कराने वाली है। तो चलिए बात करते हैं आने वाली नई 160 सीसी tvs रेडर के बारे में। सबसे पहले जो है बात करेंगे गाड़ी का इंजन। तो भाई इसका जो इंजन है वो आपको नया मिलेगा। जो भाई इंजन आपको टू we and four we में मिलता है वो इंजन आपको रेडर 125 में कंपनी नहीं देने वाली है। पावर फिगर में भी आपको मिलेगा डिफरेंस। भाई गाड़ी का जो इंजन है वो आपको मिलेगा 159.6 सीसी का, जो कि ये इंजन आपको ऑयल्ड कूल्ड के साथ मिलेगा भाई, लिक्विड कूल्ड नहीं आएगा। और गाड़ी में आपको पाँच की जगह छः गियर फाइनली अब मिल जाएगा। अगर बात करें गाड़ी की पावर आउटपुट, तो भाई इसकी जो मैक्सिमम पावर होगी वो आपको 17 एचपी के आसपास की मिलेगी। टॉर्क आपको 15 एनएम के आसपास तक का देखने को मिलेगा, क्योंकि भाई गाड़ी का जो वजन है वो काफ़ी ज़्यादा कम रहेगा। साथ ही गाड़ी में आपको मिलेंगे राइडिंग मोड्स, इको, स्पोर्ट और भाई आपको मिल जाएगा ट्रैक मोड, आपको वैसा कुछ मिल जाएगा। भाई कंपनी अर्बन वगैरह और रेन वगैरह करके लॉन्च भी कर सकती है। बाकी जो है इंजन आपको मिलेगा B S six compliant phase two E twenty compatible. Mileage जो है ये गाड़ी आपको लगभग देगी 55 के आसपास का, अच्छा चलाओगे तो 60 भी दे सकती है, खैर 55 ही मान के चलो। स्पीड आपको मिलेगी 125 से 128 के आसपास तक का। अगर बात करें गाड़ी के लुक्स, तो भाई जो आपको मिल जाती है रेडर 125 लगभग आपको ऐसी ही मिलेगी, लेकिन भाई जो टायर की प्रोफाइल है वो आपको फ्रंट में मिल जाएगी 100 और रियर में आपको मिल जाएगी 120 सेक्शन की टायर की प्रोफाइल। बाकी जो है फ्रंट में आपको मिलेगी डिस्क, पीछे भी आपको मिल जाएगा डिस्क का ऑप्शन, जो कि भाई ये गाड़ी आपको single channel super moto ABS के साथ मिलेगी, जो कि भाई आप गाड़ी का जो एबीएस है वो ऑन ऑफ कर पाओगे। और गाड़ी का जो प्राइस होगा रेडर 125 का वो आपको 1.20 लाख रुपीस के आसपास तक का एक शोरूम मिलेगा। और भाई जो रेडर 160 है ये गाड़ी आपको दिवाली के आसपास तक का लॉन्च होती हुई मिल जाएगी, तो वेट ज़रूर करना आने वाली नई रेडर 160 सीसी का। तो अब जो है बात करते हैं सेकंड आने वाली 160 सीसी bike के बारे में। तो भाई जो हमारी सेकंड bike है वो है bajaj की ओर से आने वाली डोमिनार। जी हाँ भाई, डोमिनार भी आपको 160 सीसी के साथ देखने को मिल जाएगी। bajaj की bike जो bike है 150 और 160 सीसी की है, उनकी सेल फिगर बहुत अच्छी है, लेकिन भाई bajaj की जो bike है 250 सीसी है, 200 सीसी है, 400 सीसी है, 220 सीसी है, उनकी सेल फिगर अच्छी नहीं है। और भाई डोमिनार की सेल फिगर तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। तो ऐसे में bajaj कंपनी जो है अपनी डोमिनार को 160 सीसी के साथ लॉन्च करने वाली है। तो बात करते हैं आने वाली नई डोमिनार के इंजन के बारे में। तो गाड़ी का जो इंजन है वो आपको 165 सीसी का ऑयल्ड कूल्ड मिलेगा और भाई ये गाड़ी आपको लिक्विड कूल्ड सिस्टम के साथ भी देखने को मिल जाएगी, मतलब कि ऑयल और लिक्विड दोनों कूलिंग सिस्टम रहने वाला है। बाकी जो है गाड़ी में आपको सिंगल सिलेंडर छः गियर मिलेगा। जी हाँ भाई, इसमें आपको छः गियर मिलेगा भाई, जो आपको एन वन सिक्सटी मिलती है उसमें पाँच आते हैं, लेकिन इसमें आपको छः गियर मिलेगा। गाड़ी जो है लगभग आपको 17 एचपी का पावर देगी और लगभग आपको 15 एनएम के आसपास का मैक्सिमम टॉर्क दे देगी। माइलेज जो है भाई ये गाड़ी आपको लगभग प्रोवाइड करा देगी 45 से 50 के आसपास का, और जो गाड़ी की टॉप स्पीड होगी वो जो है लगभग आपको मिलेगी 135 के आसपास तक की। बाकी जो है भाई गाड़ी के जो पूरे लुक्स हैं वो आपको मौजूदा डी टू फिफ्टी और डी फोर हंड्रेड के जैसे ही मिलेंगे। और गाड़ी का जो प्राइस होगा आने वाली नई डोमिनार 160 का, तो भाई ये गाड़ी आपको लगभग 1.40 लाख रुपीस के आसपास तक का एक्स शोरूम देखने को मिल जाएगी। और भाई आने वाली डोमिनार 160 जो है आपको दिसंबर के आसपास तक का लॉन्च होती हुई मिलेगी। बाकी जो है भाई डोमिनार 160 में आपको फ्रंट में डिस्क, रियर में भी आपको डिस्क मिल जाएगा। आगे आपको मिलेगा सस्पेंशन अपसाइड डाउन, पीछे आपको मिलेगा मोनोशॉक। बाकी यार इसका भाई जो टायर है फ्रंट में आपको मिलेगा 100 सेक्शन का और पीछे आपको टायर मिलेगा 140 सेक्शन का, और इसके जो टायर्स होंगे वो आपको मिल जाएंगे ट्यूबलेस और टायर आपको मिलने वाले हैं रेडियल। बाकी जो है भाई डोमिनार 160 में आपको मिलेगा डुअल चैनल एबीएस, और इसमें जो है भाई फ्रंट में आपको मिलने वाला है काफ़ी बड़ा डिस्क भाई, जो कि आपको 300 mm की डिस्क कंपनी प्रोवाइड कराने वाली है भाई, जो आपको मिलता है साइज आर एच टू हंड्रेड में, डी टू फिफ्टी में, वही आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाएगा। और bike का जो पूरा मीटर कंसोल है वो आपको मिलेगा फुली डिजिटल, जिसमें कि आपको मिल जाएगी मोबाइल फ़ोन की कनेक्टिविटी, साथ ही आपको मिलने वाला है मोबाइल चार्जिंग का पोर्ट। और ये गाड़ी आपको B S six compliant phase two E twenty compatible रहने वाली है। और इसकी जो पूरे लुक्स हैं वो आपको डोमिनार 250 के जैसे मिलेंगे। गाड़ी में आपको नए कलर थीम और नए ग्राफिक के पैटर्न्स मिल जाएंगे।
बाकी आपको मिलेगा ऑल एलईडी का setup, meter, headlight, tail light, indicator, ये सब आपको एलईडी का मिलेगा। तो भाई आप चाहो तो आने वाली डोमिनार 160 का वेट कर सकते हो। तो अब जो है बात करते हैं थर्ड और लास्ट गाड़ी के बारे में, और ये है honda की ओर से आने वाली नई फेसलिफ्ट honda एक्स ब्लेड। जी हाँ भाई, honda कंपनी ने honda की जो एक्स ब्लेड है इसे डिसकंटिन्यू कर दिया था एस पी वन सिक्सटी आने के बाद। लेकिन भाई जो honda की एक्स ब्लेड है ये वापस से मार्केट में कंटिन्यू होने वाली है, लेकिन आपको ओल्ड वाली एक्स ब्लेड नहीं मिलेगी। इसमें जो है भाई आपको बिल्कुल ही नया डिज़ाइन, नए फीचर्स, नए लुक्स मिलने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं आने वाली नई 160 सीसी honda एक्स ब्लेड के बारे में। सबसे पहले जो है बात करेंगे गाड़ी का इंजन। तो इसका जो इंजन है वो आपको मिलेगा 163 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन आपको मिलने वाला है। जी हाँ भाई, ये गाड़ी आपको लिक्विड कूल्ड के साथ मिलेगी, जिसमें कि अब आपको छः गियर मिलेगा। honda के पास भाई honda की हॉर्नेट है 2.2 184 सीसी के साथ, लेकिन इसमें आपको पाँच गियर और एयर कूल्ड इंजन मिलता है। लेकिन honda की एक्स ब्लेड में आपको मिलेगा लिक्विड कूल्ड, क्योंकि भाई honda कंपनी अपने इंजन पे चेंजेस करने वाली है। तो गाड़ी जो है लगभग आपको 18 एचपी का पावर देगी और लगभग आपको 16 एनएम के आसपास का टॉर्क। बाकी जो है गाड़ी आपको मिलेगी सिंगल सिलेंडर 6 गियर के साथ। माइलेज जो है लगभग आपको एक्स ब्लेड प्रोवाइड कराने वाली है 45 से 50 का। और गाड़ी की जो टॉप स्पीड होगी ना वो आपको 135 से 140 के आसपास तक की मिलेगी। तो भाई जो आपको मिलती है थाईलैंड में honda C B R one fifty वगैरह, तो भाई कुछ वैसा इंजन आपको मिलने वाला है honda की आने वाली नई एक्स ब्लेड में। लेकिन भाई गाड़ी का जो प्राइस है ना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा भाई। जो पुरानी एक्स ब्लेड थी वो आपको एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये से लेके एक लाख इक्कीस हज़ार रुपये के बीच में एक्स शोरूम मिलती थी। लेकिन अब जो है भाई लगभग आपको एक लाख चालीस हज़ार रुपये के आसपास तक का ये गाड़ी मिल जाएगी टॉप मॉडल के साथ, जो कि डबल डिस्क और डुअल चैनल एबीएस के साथ होगा। तो भाई ये एक्स शोरूम प्राइस था। बाकी जो एक्स ब्लेड का नया वेरिएंट है वो आपको नवंबर के आसपास तक का लॉन्च होता हुआ मिलेगा। अगर बात करें गाड़ी के लुक्स तो भाई लुक्स आपको बिल्कुल नए मिलेंगे। गाड़ी में आपको नए डिज़ाइन के बॉडी पैनल्स मिलेंगे, फुली एलईडी का हेडलैम्प मिलेगा, एलईडी का टेल लैम्प मिलेगा नए शेप का। साथ ही इसके जो इंडिकेटर्स हैं वो आपको मिलेंगे एलईडी के, जो कि आपको इंडिकेटर मिलने वाला है हज़ार लाइट के साथ। और भाई गाड़ी में आपको मिलेगी कीलेस भाई एंट्री कह सकते हो, तो इसमें आपको मिलेगा स्मार्ट की का फीचर। और इसका भाई जो मोबाइल, इसका भाई जो मीटर कंसोल है वो आपके मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट हो जाएगा, जो कि भाई इसमें आपको मिलेगा टर्न बाय टर्न नेविगेशन का भी फीचर। गाड़ी में भाई जो है कुछ आपको और मिल जाएंगे राइडिंग मोड्स, तो पावर इको भाई ऐसे कुछ आपको अर्बन रेन वगैरह कुछ ऐसे मोड मिल सकते हैं। बाकी आपको मिलेगा फ्रंट में सस्पेंशन अपसाइड डाउन, पीछे आपको मिलेगा मोनोशॉक। फ्रंट का जो टायर है वो आपको मिलेगा 100, जो भाई टायर पीछे का है वो आपको 140 के आसपास तक का मिलेगा। तो भाई आप चाहो तो आने वाली इन तीन 160 सीसी bike का वेट कर सकते हो। बाकी यार भाई जो वीडियो है लाइक कर देना और मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।